Hello everyone, my name is Waqar Hassan and today we will discuss how you people can make a very good précis. जी, अच्छी précis बनाने के लिए ज़रूरी होता है कि आप उसमें से आइडियाज़ को ट्रिम ना करें, आइडियाज़ को एक्सक्लूड ना करें, बल्कि आप précis की लेंथ को श्रिंक करें, précis की लेंथ को ट्रिम करें एक प्रॉपर methodology से। जी, आप एक एक सेंटेंस को ट्रिम करके उसको शॉर्ट कर सकते हैं, आइडियाज़ को आपको एक्सक्लूड करने की ज़रूरत नहीं होती। और अच्छी précis होती भी वही है जिसमें आप आइडियाज़ को बजाय एक्सक्लूड करने के आप ट्रिमिंग करें सेंटेंसेस की, लेंथ को श्रिंक करें, लेकिन आइडियाज़ को इंटैक्ट रहने दें। तो मैं आज आपको सिखाऊंगा ये मेथड जिससे आप अपने सेंटेंसेस को श्रिंक कर सकते हैं, ट्रिम कर सकते हैं बगैर आइडियाज़ को एक्सक्लूड किए। जी, तो ये आप लेक्चर देखेंगे, आपको सारा précis का प्रॉपर मेथड précis करने का समझ आ जाएगा। सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक करें ताकि मेरा डेली लेक्चर ऐसे précis के ऊपर आपको मिलता रहे। और मेरे चैनल आज में विजिट करें, प्ले लिस्ट में आपके लिए बहुत सारे लेक्चर मैंने दिए हैं, ऐसे précis की घर बैठे तैयारी कर सकते हैं आप लोग। तो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको चार पांच सेंटेंसेस लिख के दिए मैंने, उनको मैंने ट्रिम करके दिया। अब ट्रिम करने के बाद उनकी लेंथ श्रिंक हो गई है और आपको मैं बताऊंगा कि इस तरह से आप पूरे पैसेज को ट्रिम करके उसकी लेंथ को वन बाई थर्ड तक लेके जा सकते हैं। अगर वन बाई थर्ड तक नहीं भी जाती तो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। précis में जो वर्ड्स होते हैं रिक्वायर्ड लेंथ के अंदर आ जाते हैं, और अगर ना भी है तो थोड़ा बहुत आप मजीद ट्रिमिंग करके उसको वन बाई थर्ड कर सकते हैं, लेकिन आपको आइडियाज एक्सक्लूड करने की जरूरत नहीं है। पहला सेंटेंस पढ़ते हैं, scientist struggle to find the cure, the scientist developed a vaccine. ये दो सेंटेंसेस हैं, scientist struggle to find the cure, the scientist developed a vaccine. इसको मैंने श्रिंक कैसे किया, ट्रिम कैसे किया, देख लें आप। The scientist developed a vaccine after research. जी, ये मैंने इसको सिंथेसिस भी कर दिया, श्रिंक भी कर दिया और मैंने आइडियाज़ को भी इंटैक्ट रखा। तो ये पहला सेंटेंस था, मैंने इसको ट्रिम किया, श्रिंक किया, सिंथेसिस भी कर दिया, लेकिन आइडियाज़ को मैंने एक्सक्लूड नहीं किया। ऑलमोस्ट दोनों आइडियाज़ इसके अंदर पाए जा रहे हैं। नेक्स्ट है जी, Ali had a dog which he took on long walks. जी, ये दूसरा सेंटेंस है, Ali took his dog on long walks. अब मैंने इसको श्रिंक कैसे किया, मैंने अंदर से ये विच वाला पार्ट निकाल दिया, क्योंकि ये एक्सक्लूड कर देने से मीनिंग में फ़र्क नहीं पा रहा, आइडिया आपका जो है वो उसको ये आइडिया एक्सक्लूड नहीं हो रहा है सेंटेंस में से। इनफैक्ट इसकी लेंथ कम हो रही है, नंबर ऑफ वर्ड्स कम हो रहे हैं, वही जो आपको précis में चाहिए होता है। तो Ali had a dog which he took on long walks को आपने कन्वर्ट कर दिया, विच को निकाल दिया, Ali took his dog on long walks. अब देखिए लेंथ श्रिंक होते जा रही है, वो मैंने नंबर ऑफ वर्ड्स लिखे हैं जो कम हो रहे हैं। पहले में दस थे सात हो गए, दूसरे में दस थे छः हो गए, आठ दस लफ्ज़ तो यहीं पे पहले दो सेंटेंसेस में हमने कम कर दिए। There were geese swimming on the pond. जी, अब इसको मैंने कैसे श्रिंक किया है, geese swam on the pond. अब ये देखें कि आप आपने इसको कन्वर्ट कर दिया इस सेंटेंस में। अच्छा, इसमें मैंने क्या ज़रूरत क्या होती है जी, देयर और इट वाले सेंटेंसेस होते हैं उसमें आप देयर को और इट को निकाल भी दें तो सेंटेंस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इनफैक्ट आपको देयर और इट वाले सेंटेंसेस ऐसे राइटिंग और précis writing में बनाने भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये जो आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, स्ट्रेस पॉइंट्स आपके सेंटेंसेस में, ये उधर आके बैठ जाते हैं और आपके सेंटेंस की जो वर्थ है वो ख़त्म कर देते हैं। तो देयर को एक्सक्लूड कर दिया मैंने, Geese swam on the pond sentence बनाया, लेंथ श्रिंक होगी, सात से पाँच लफ्ज़ हो गए। तो ये तीसरा तरीका था, आप देयर को इट को रिमूव कर सकते हैं। दूसरे तरीके मैंने बताया विच को ओमिट कर सकते हैं। पहले तरीके में आप सिंथेसिस कर सकते हैं दो सेंटेंसेस का। तो आप इस तरह देखें लेंथ श्रिंक हो रही है, तकरीबन आपके दस बारह तेरह लफ्ज़ कम हो चुके हैं अभी तक। Chairs and tables were placed in the room. अब ये नेक्स्ट सेंटेंस है, chair and tables were placed in the room. मैंने क्या श्रिंक किया है, furniture was placed in the room. जी, इसको कहते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। कुछ लफ्ज़ ऐसे होते हैं जिनके बदले आप एक वर्ड लगा के सब्स्टिट्यूशन कर लेते हैं। सर चेयर्स एंड टेबल्स को आप फर्नीचर से रिप्लेस कर सकते हैं। मैंने भी वही किया, furniture was placed in the room कर दिया, चेयर्स एंड टेबल्स को मैंने निकाल दिया अंदर से, फर्नीचर ले आया। आइडिया वही रहा, मेन थीम आपका वही रहा, लेकिन लेंथ फिर श्रिंक होगी, आठ से छः लफ्ज़ हो गए। तो ये चूँकि यहाँ पे स्पेस इतनी है तो मैंने कुछ सेंटेंसेस यहाँ पे आपको ट्रिम करके दे दिए हैं। अब ये एक एक सेंटेंस आप अगर देखते जाएं तो हर सेंटेंस में दो तीन लफ्ज़, दो तीन लफ्ज़ आप ट्रिम कर रहे हैं, दो तीन लफ्ज़ आप कट डाउन कर रहे हैं। लेकिन आप ये देखो कि आपके आइडियाज़ वही रहे हैं, आपका थीम सेंटेंसेस का वही रहा है, आपके सेंटेंसेस का मीनिंग तकरीबन वही रहा है, वो मीनिंग चेंज नहीं हुआ, आपके सेंटेंसेस का जो बेसिक बात थी वो सेम रही है, लेकिन उनकी लेंथ श्रिंक हो रही है, तीन तीन लफ्ज़, चार चार लफ्ज़ एक सेंटेंस में से कम होते जा रहे हैं। तो अगर आप पूरी प्रेसी में एक एक सेंटेंस पे इस तरह वर्किंग करें, एक सेंटेंस उठाएं उस पर वर्किंग करें, नेक्स्ट सेंटेंस उठाएं उस पर वर्किंग करें, तो पूरी प्रेसी में आप देखें एक सेंटेंस से अगर आप दो तीन लफ्ज़ ट्रिम करते जाएँ तो आपका पैसेज खुद ब खुद वन बाई थर्ड पे चला जाता है, खुद ब खुद डिज़ायर्ड लेंथ आपको मिल जाती है, बग़ैर किसी आइडिया को, बग़ैर किसी इंपॉर्टेंट पॉइंट को एक्सक्लूड किए बग़ैर। तो preciswriting में जो कंसेप्शन है ना कि आप रीडिंग कर लें और फिर एक जल्दी से पैसेज बना लें जो आपके माइंड में आता है, ये बहुत गलत है। आप लोगों को वर्किंग करनी चाहिए précis के ऊपर। आप पहले précis पढ़ें, फिर उसको, उसको उसके पॉइंट्स बनाएं, फिर उन पॉइंट्स को ट्रिम करें, ट्रिम करके एक फाइनल ड्राफ्ट बनाएं। ये जो आपने ट्रिमिंग की है, इस ट्रिमिंग करने के बाद आप इनको यूज़ करते हो, इन सेंटेंसेस को यूज़ करते हुए आप क्या काम करेंगे, आप एक फाइनल पैराग्राफ बनाएंगे, इन सबको ज्वाइन टुगेदर कर देंगे उसी सीक्वेंस से जिस सीक्वेंस से आपको précis में सेंटेंसेस दिए गए हैं, आइडियाज़ दिए गए, उसी सीक्वेंस से आप इनको ज्वाइन टुगेदर करेंगे ट्रिम किए गए सेंटेंसेस को। जब आप इनको ज्वाइन टुगेदर करेंगे एक पैराग्राफ में ट्रिम किए गए सेंटेंसेस को, तो आपका एक फाइनल पैराग्राफ बन जाएगा जो कि आपकी रिक्वायर्ड लेंथ के अंदर अंदर होगा, और अगर नहीं भी होगा तो थोड़ा सारा मजीद वर्किंग करके आप अपना रिक्वायर्ड लेंथ अचीव कर लेंगे और आपके पैसेज से ना कोई आइडिया एक्सक्लूड होगा, ना आपके पैसेज से कोई इंपॉर्टेंट बात निकलेगी। आपकी précis एग्जैक्टली उसी तरह बनेगी जिस तरह एग्जामिनर चाहता है कि आपने वन बाई थर्ड करना है और उसमें से कोई इंपॉर्टेंट आइडिया, कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट भी एक्सक्लूड नहीं करना। तो ट्रिमिंग सीखें सेंटेंसेस की जिस तरह मैंने सिखाई है, और मज़ीद लेक्चर्स मैं précis पे अपलोड कर रहा हूँ ट्रिमिंग पे। मेरे आप यूट्यूब चैनल विजिट करें, वहाँ पे आपको मज़ीद लेक्चर भी मेरे प्लेलिस्ट में मिलेंगे précis के ऊपर, एसे के ऊपर। तो ये preciswriting के ऊपर था कि कैसे लेंथ को वन बाई थर्ड करते हैं इंपॉर्टेंट आइडियाज़ को शामिल करके, ना कि आप आइडियाज़ को एक्सक्लूड करें और लेंथ को श्रिंक करें। तो ये तरीका बहुत अच्छा है, इस तरीके से आप précis की प्रैक्टिस करें और घर बैठ के प्रैक्टिस करें, आपको ये तरीका अडॉप्ट कर लेंगे आप, आप इसको अप्लाई करना आपको आ जाएगा और CSS paper में आप रिजल्ट्स भी देखेंगे। तो देखते हैं ना, सब्सक्राइब कर लें और प्ले लिस्ट आप भी विजिट करें, क्योंकि वहाँ पे 200-300 लेक्चर मैंने अपलोड किया आप लोगों के लिए। Thank you so much.